यूटूब के लेटेस्ट वीडियोज, ब्रेक आउट स्टॉक्स और जो कुछ भी मैं यहां सेयर नहीं कर पा रहा हूँ, साथ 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 स्टॉक मार्केट ये लेटेस्ट न्यूज के लिए टेलिग्राम चैनल को जरूर जोईन करें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथ ही साथ आप टेलिग्राम पे इस टॉक बजार और सर्च करें और इस तरह का कुछ आइकन दिखेगा उसे जॉइन कर लें, इस पुझे बात करें एक बहतरी सेयर जो कि आपको स्टॉक के स्पलीट करने जालें, और इस स्टॉक स्पलीट से आपके नमर आफ से डुड़ हो जाएंगे यह जो company है वह है estill as free Wilson limited और यह company अपने स्टाप के face value 10 से face value 5 करने चाहरा है तो इस ते क्या होगा आपके पास exiting one share है one share आपके पास two share हो जाएंगे face value आधे हो रहा है तो number of shares double हो जाएंगे आप लेकि यहाँ पर जो share split हो रहा है face value 10 से face value 5 इसका record date और X split date अभी announced नहीं हुआ है क्योंकि यह approval के लिए जाएगा shareholder के पास और जब annual general meeting होगा उसके बाद approval होगा shareholder का उसके बाद record date तहीं किया जाएगा और X split date क्या होगा मुहापित्ते हो जाएगा अगर बात करें एस्टिल स्टीफ विल्स का तो इसका क्रेंट जो मार्केट के अपे 2,905 क्रोर का है और कंपनी का जो डिविदे निल है बहुत जीरो है कंपनी डिविदे न भी पे नहीं कर रही है और प्रमोट सोली से 2.8 परसेंट है और इसमें से 37.1 परसेंट सेयर प्लिज है तो इसके लिए आपको थोड़ा सा इस स्टॉक पे ध्यान देना चाहिए कि आपको इसमें इन्वेस्ट करना है या नहीं जो भी लोग इन्वेस्टेट है तो स्टॉक अपने All Time High पे है यहां स्टॉक के स्ब्लिट के नियोंद के कार्भ और जादा तेजी होगा तो यहां नहीं है सिर्फ यहाँ पास ज्यादा है यह बड़ा कंसर्ण है और टोटर डेट की बात है 769 क्रोड का है जबकि रिजर्व कमपनी पास 734 क्रोड का है और नेट अनुबर प्रोफिट 138 क्रोड का है कंपनी के बिजनेस की बात करें कंपनी 1985 में स्टार्ट हुई थी और ऑपनेशन में 1991 में और यह कंपनी क्या करती है डेचाइन करती है मैनुफेक्चर करती है इस्टिल विल रीम होता है तो रीम को मैनुफेक्चर करती है डेजाइन करती है और कंपनी उसे सप्लाइ करती है और यह कंपनी लीडर है ओटोमोटिव वि करती है तो काफी बहतरी यह कंपनी है किसी भी विल का जो रीम होता है वह यह कंपनी मैनुफेक्चर करती है और इस्टिल विल रीम बनाती है तो काफी जबरदस्त कंपनी का प्रोडेक्ट है और कंपनी काफी बहतरी बिजनेस करती है अगर बात करें सेहर के प्राइस का तो द तो one side momentum मिला एक बहत्री रिटर्न है और अगर आप long term में देखेंगे तो share price काफी जबरदस्त रिटर्न यह आपने investor को अगर 2020 के गिराउखन को invest करता तो मात 330 रूपीज में stock मिला था वहां से stock 200 रूपीज तक जा चुका है तो काफी बड़ा multi-bagger return मिला है एक से देख सालों में लगवक सिक्स टाइल्स का रिटर्न जो की काफी बहत्री रिटर्न है अगर यहां पाप promoters का जो प्लेशेर है वो रिमूग होता है तो निश्चित रूप से stock investment के लिए काफी बहत्रीन है long term में तो आपको ध्यान लखना ह कि जैसे promoters staying जो है प्लेशेर का वो decrease होता है तो आप इस stock में किसी फी घिरावट में invest कर सकते हैं कपनी का बिजनेस काफी बहत्रीन है जिसको हम किसी वीडियो में डेटेल में discuss करेंगे तो अगर यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेर चरू किज़ेग जब पहली बार आया है तो सस्क्राइब प्लेशे का इसी तरह के एजुकेशन और इंफॉर्मेटी वीडियो देखने के लिए